तो दोस्तों यहाँ पे आपको क्या करना है, सबसे पहले आप आपको अपने मोबाइल में जो है नेट चालू कर लेना है। यहाँ पे जैसे मैं अपना वाईफाई चालू कर रहा हूँ, मैंने वाईफाई चालू कर लिया है। आप अपना इंटरनेट चालू कर लीजिए, इससे नेट कनेक्ट हो जाता है। तो आपको सबसे पहले प्ले स्टोर में जाना है। प्ले स्टोर में जाके आपको यहाँ पे सर्च विंडो जो रहता है, यहाँ पे आपको एक्स रिकॉर्डर टाइप करना है। X recorder, R E C O R D E R, X recorder आप टाइप करेंगे, इसको सर्च कीजिएगा। तो जब फिर आप इसको सर्च करेंगे इस तरीके से इसका लोगो आएगा, आप ध्यान से देख लीजिए, इस लोगो आएगा। और इसका ये जो मेकिंग है इसका इसने किया है in short in contents ads in app purchase. ये तो आप इसको मेरे में ऑलरेडी ये मैंने इंस्टॉल कर लिया है क्योंकि मेरे को काफ़ी अच्छा लगा ये ऐप, तो इसलिए मैं आपको भी ये ऐप सजेस्ट कर रहा हूँ। इसमें काफ़ी कुछ फंक्शन है वो मैं आपको बता रहा हूँ। आप यहाँ आपके इंस्टॉल करने का ऑप्शन आएगा, इंस्टॉल कर लीजिए। कुछ नाइनटीन ट्वेंटी एम पी का ऐप है ये टोटल। और इसका लिंक जो है अगर आप यहाँ से नहीं डाउनलोड करना चाहते हैं तो लिंक आपको इसका मेरे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहाँ पे जाके सीधे लिंक से इसको डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए अब मैं इसको फंक्शन आपको बता देता हूँ इसके फंक्शन क्या क्या हैं। तो यहाँ पे मेरा ये ऐप इंस्टॉल हो गया है, आप इसको देख रहे हैं। इसको यहाँ से मैं ओपन करता हूँ, ये ऐप मेरा यहाँ पे ओपन हो गया है। अभी यहाँ पे देखिए इसकी सेटिंग में जाते हैं। सबसे पहले आपको इसका सेटिंग में दिखाता हूँ ताकि इसके आपको ऑप्शन इसके पता चल सकेंगे। यहाँ पे रिमूव ऐड का एक ऑप्शन आता है, वो भी आप इसमें कर सकते हैं। अगर आपको रिमूव ऐड करना है तो वो भी कर सकते हैं। फ़िलहाल मैं नहीं कर रहा हूँ यहाँ पे क्योंकि फिर वो परचेज में चला जाता है। आपको फ्री में करना है, फ्री में कीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। रिजोल्यूशन आपको जो भी वीडियो रिकॉर्डिंग कर रहे हैं उसका रिजोल्यूशन अभी यहाँ पे जैसे ऑटो में सेवन ट्वेंटी पी दिखा रहा है, आप इसको one zero eight zero P भी कर सकते हैं। और अगर उससे कम करना चाहते हैं तो five forty, four eighty, three sixty, two forty तक है। क्वालिटी इसका ऑटो में है इस समय। इसमें इसके ऑटो क्वालिटी है, हाई है, मीडियम है, लो क्वालिटी है, तीन टाइप के क्वालिटी इसमें दे रहा है। रिकॉर्डिंग आपको कितने फ्रेम पर सेकंड करना है वो भी इसमें आप सेलेक्ट कर सकते हैं। Sixty frame, thirty frame, fifteen frame या ऑटो रिकॉर्डिंग करना है वो भी कर सकते हैं। ओरिएंटेशन मतलब आपको इसमें किस तरीके से रिकॉर्डिंग चाहिए, अपनी पोर्ट्रेट में चाहिए या लैंडस्केप में चाहिए, ऑटो में चाहिए तो ये ऑटो में करके देगा आपको। अभी इसका अगला आ रहा है दोस्तों रिकॉर्डिंग, रिकॉर्ड ऑडियो। इसमें रिकॉर्ड ऑडियो मतलब आप अगर साइलेंट रिकॉर्डिंग करना चाहते हैं स्क्रीन का तो वो भी इसमें ऑप्शन है। यहाँ पे आप अगर इसका रिकॉर्डिंग ऑडियो इसका ऑफ कर देंगे तो इसका साइलेंट रिकॉर्डिंग होगा। फ़िलहाल मैंने इसको ऑन करके रखा है ताकि मैं आपको बता सकूँ इसमें क्या क्या फीचर्स हैं। सेव लोकेशन, आप इसमें जो भी रिकॉर्डिंग कर रहे हैं वो आपको कहाँ सेव करनी है, फ़ोन की स्टोरेज में, इंटरनल स्टोरेज, अगर आपका कार्ड में सेव करना है तो आप कार्ड में भी सेव कर सकते हैं।
इसमें इसका आप रिकॉर्डिंग मोड भी इसमें आपको दे रहा है। परफॉर्मेंस और नॉर्मल मोड जो है, मैंने नॉर्मल मोड में इसको रखा हुआ है। और popup window after taking screenshot, इसमें आप स्क्रीनशॉट का भी फीचर्स आपको दे रखा है, स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। एक ऑप्शन इसके नीचे आता है hide recording window during recording. आप इसका जो लोगो है वो भी आपके स्क्रीन पे दिखाई नहीं पड़ेगा जब आपकी स्क्रीन का रिकॉर्डिंग होगा, तो आप ये ऑप्शन भी ऑन कर सकते हैं। और इसकी रिकॉर्डिंग आपको ऑन कर रहे हैं तो आपको सिर्फ उसको कहीं कोई बटन प्रेस नहीं करना है, सिर्फ आपको मोबाइल को एक बार हिला देना है, शेक कर देना है, तो आपका रिकॉर्डिंग स्टॉप हो जाएगा। एक ऑप्शन इसके नीचे आता है दोस्तों, अगर स्क्रीन इसका ऑफ है तब भी इसकी रिकॉर्डिंग चलती रहेगी। स्क्रीनशॉट अगर आपको लेना चाहते हैं तो स्क्रीनशॉट भी आप ले सकते हैं, वो ऑन है। कैमरा इसका ऑन कर सकते हैं, आपको यहाँ पे आपकी स्क्रीन पे आपका फ़ोटो भी, आपको कैमरे में आप अपना फ़ोटो भी आप दिखा सकते हैं। रिकॉर्डिंग के टाइम पे किसी को समझा रहे हैं और आप चाहते हैं अपने फ़ोटो आपके आप स्क्रीन पे आएँ तो आप वो भी इसमें ऑप्शन है। ब्रश का ऑप्शन इसको एडिट करने के लिए दिया हुआ है। तो इसमें काफ़ी अच्छा ऐप है लगा मेरे को ये, और इससे रिकॉर्डिंग भी काफ़ी अच्छी आती है। तो दोस्तों अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो इसको लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और मेरा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा दोस्तों, और बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें ताकि मेरे आगे आने वाले वीडियो आप तक पहुंचते रहें। मैं इस तरीके के टेक्निकल वीडियो आप तक पहुंचाता रहूँगा और आपको कोई रिक्वायरमेंट है, मैं फ़ोटोग्राफी से रिलेटेड वीडियो भी अपने चैनल पर अपलोड करता हूं और बाकी टेक्निकल वीडियो भी अपने चैनल पर अपलोड करता हूं। आपको कुछ समस्या है तो आप मेरे को बता सकते हैं, मैं उस पर वीडियो बना के ज़रूर अपलोड करूँगा। दोस्तों मेरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching my video.